रगुपति राघव राजाराम पतित पावन सेताराम मैं काशी हूँ मेरे इस पंच कोस भूमी को स्वय भगवान शंकर ने जल से निकाला था मैं हूँ इस त्रिस्थी की प्रथम भूमी मैं सरवदा सिवत्र शूल पर इस्थित हूँ इसलिए परलय होया विनाश कुछ भी मुझे प्रभावित नहीं करते पतित पावनी गंगा मेरे इतिहास की साक्षी है विश्व कर्मा जी ने काशी एवं विश्वनात मंदिर का भव निर्मान भगवान सिव की आग्यां से किया था ये उस समय की बाते हैं जब देवता गण एवं अन्य ग्रहों के निवासी पिर्थवी पर आते थे समय बदला समराट बना और अंजेब सबसे शक्ति साली और विशाल मुगल सामराज्य का उसकी आग्या से उसकी सेनाओं ने खंडित कर डाला विश्वनात मंदिर को इस घटना के कुछी समय बाद और अंजेब की मिर्थ्य हो गई और समाप्त हो गया मुगल सामराज्य विश्वनात मंदिर का पुनर निर्मान महरानी अहल्यावाई ने करवाया और महराजा रंजीत सिंग ने धेरो सोना मंदिर पर अर्पित किया मेरे इस पंचकोस भूमी पर भगवान महादेव बावा विश्वनात के रूप में आज भी स्वय विरास्ते हैं और भक्तों को फल देते हैं इसलिए कहते हैं हो नहीं सकता वो जगमे अनात जिसके संग हो बावा विश्वनात नारायन नारायन जै रोशिव शंभू हे पुझ्ये पिता जगत स्रेजग ब्रह्मा जी और माति सरस्वती पुत्र नारद का परणाम स्विकार करें आओ पुत्र नारद लंबे अंतराल के बाद आये हो हाँ भिताश्री मैं प्रित्वी भर्मन पे चला गया था अच्छा तो तुम हमारे प्रित्वी वास्यों का हाल देखने गये थे हम आते मैंने अपने प्रित्वी भर्मन में देखा किस तरह संपूर्ण विश्व शिम्मे हो गया सारे मानव शिवरात्री हो या सावन का मास कैसे धूमधाम से मनाते हैं और भगवान शिव की तो जैजैकार चारो तरक गूंचती है आखिर अपने भोले बाबा है भी तो महादानी अपने भक्तों की पुकार त्रण सुनते हैं प्रंतू मेरे मन में प्रश्न बारवार ऊठता है कि जिस तरह भागवान शिव की पुझा आरचना होती है ऐसे ही हमारे पुझे पिता ब्रह्मा जी की measurement क्यों नहीं होती है पुद्र नारद यह तुम कैसी बातें कर रहे हो है तुम तो अच्छी तरह जानते हो कि मैं विश्णु और शिव तीनों एकी हैं फिर यह विभेद की बाते क्यों भक्त चाहे मेरी पूजा करे या विष्णु की या फिर शिव की उसकी भक्ती हम तीनों के पास पहुंचती है वैसे भी मैं नियुमों से बंदा हुआ हूँ क्योंकि मैं ही विधान ही और अपने बनाए नियुमों का कठोरता से पालन करता हूँ हे पिता श्री मुझे छमा करे मेरे मन में जो विचार आया उसे मैंने पड़कट कर दिया अब आप परभू की लिला आप ही जाने मैं तो चला नारायन नारायन जयो शिव शम्भू जयो बोले ना देवी आप कहां विचार मगन हो गई ही देव भले आप नारत को कुछ भी कहें मगर मुझे उसकी बाते विचार निया लगती हैं मैं मानती हूं आप शिव विष्णू तीनों एक ही रूप हैं परन्तों मेरे भी हार्दी की इच्छा है कि आपकी पूजा अर्चना पुरे विष्व में हो अच्छा तो आप पर नारत की बातों का ऐसा प्रभाव पड़ा है नहीं प्रभू ये उसकी बातों का प्रभाव नहीं है ये तो वह सत्य है जिसका सामना आप भी नहीं करना चाहते परन्तु मैंने निश्य कर लिया है कि मैं समस्त्रुथ्वासिओं के मन मस की तरह अपने पती को जगत पूजय देखना चाहती हूं देवी शांत हो जाईए हमने इस ब्रह्मांड के कुछ नियम बनाए हैं आप तो जानती ही हैं कि हमारा एक दिन पृत्वी वासियों के लिए सहस्त्रों वर्ष के बराबर हैं मेरे ही जागने और सोने से पृत्वी का निर्मान और विनाश होता है अभी कुछी देर के पश्चार मैं सो जाओंगा और ये प्रत्वी नष्ठ हो जाएगी उसके पश्चार जो नव जगत का निर्मान होगा उसमें आप अपने इच्छाओं को पूर्ण करने का प्रयास करें जाया जय हो शिवशंकर जय हो भोले नात कहो पोत्र नारत अचानक इससे में तुम्हारे आने का कारण हे भोले शंकर है भोले नात प्रले की घरी आ अ गए है ओने पता है वच्ष नारत परन्टो हमने और ब्रह्माजी ने मिलकर सुख शान्ती और स्मृति के साथ साथ विन नाश्मी धर्ती के लिए सुनिश्चित कर रखा है यह पूरी प्रक्रिया सुनिश्चित है तुम जिस उद्देश्य से यहां आये हो उसे हम जान गए हैं परंतु इस प्रक्रिया में बाधा डालना संपूर्ण ब्रह्मान्ट की व्यवस्था को अवरुद्व करना होगा इसलिए तुम्हें आज हमसे निराशा ही मिलेगी मगर इसे रोकिये वरना अनर्थ हो जाएगा आज जब सभी की आस्था आपने विद्यमान है तो अपने भक्तों को बच्चाईए अन्यता आपकी भक्ती का क्या लाब बस हमारे भक्त में श्रिटी के बनाय हुए नियमों के अंदर ही हैं हमारे आशिरवाद भी प्रत्वी की स्थिर्था पर निरभर करते हैं और तुम जिसे विनाश और प्रलय कह रहे हो ये पूरी प्रक्रिया धर्ति और प्रम्मान को नवींता ब्रतान करती हैं यह सामान ने प्रक्रिया है पुत्र नारत ये तो हमारे ही बनाय हुए नियम है हम इनका उल्लंगन कैसे कर सकते हैं ये बोले शंकर शायद आपको असमनन नहीं कि आपने काशी नगरी को अमरत्व का वर्दान दिया था और आहज आपकी वही काशी नस्ट होने वाली है फिर आ ये भी पात्पती यदि हमारे ही बनाय हुए नियम और हमारा ही दिया हुआ वर्दान आमने सामने हो तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए हे नात समय की पुकार को देखते हुए नियम बदले जा सकते हैं परन्तु दिया हुआ वर्दान कभी वापिस नहीं लिया जाता अर्थात आपको काशी नगरी को बचाना ही होगा ठीक है ऐसा ही होगा कर्या कर्या अर्था एंजब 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 आ लॉई खर्णे लिया को बचाना ये वापकों श trivia i वापकों बचाना जा जा एंजब एंजब झाल झाल देखा प्रभू, शिव जी ने क्या किया? काशी सुरक्षित, तसंपूर्ण विशु सरक्षित जैसे शिव जी की इच्छा महिमा काशी मिश्वना काशी विश्वनाथ की महिमा काशी विश्वनाथ की काशी विश्वनाथ शिव जोती रेंग है कटगटवादी अविनाशी देवों में महादेव हैं काशी विश्वनाथ जी गंगा तटपे विराजे स्वयम बोले नाथ जी महिमा बड़ी तीफों में काशी विश्वनाथ की करो जै जैकार बाबा भोले नाथ की बड़ी बड़ी तीफों में काशी विश्वनाथ जी करो जै जैकार बाबा भोले नाथ जी देवों में महादेव हैं काशी विश्वनाथ जी देवों में मह देव हैं काशी विश्वनाथजी गंगा तट पे बिराजे स्वयां बोलनाथजी महिमा बड़ी दिर्थों में काशी विश्वनाथची करो जय जयकार बाबा बोलनाथची मैं मिल्मा पड़ी दिल्थों में ताशिविश्व नादगी करो जै जैकार बाबा भोले नादगी कहने को धरेती परकाशी फिर भी धरा से उपर शिवत्र शूल पे ठहर हुई है तीनों लोक से सुन्दर ओ सभी देवता फिरते रहेते अपना भेश बदल कर अमरित जल के साथ साथ गंगा बहे दिन रात गंगा तट पे विराजे स्वयम बोले नाथ जी महिमा बड़ी तिर्थों में काश विश्वनात की करो जैजेकार बाबा भोले नाथ की महिमा काश विश्वनात की काश विश्वनात की विश्वनात जी जगदंबातों अर्धनारेश्वर रूप है ब्रह्मा विश्णो जी प्रगट हुए यही शिव के दिव्यस्वरूप है पुत्र इनी के कार्थी के अगन पती जिनका रूप अनूप है शिव शक्ति परिवार भगतों जुकाओ मात शिव शक्ति परिवार भगतों जुकाओ मात गंगा तट पे विराजे स्वयम भोले नाथ जी महिमा बड़ी तिर्थों में काश विश्वनात की करू जै जैकार बाबा बोले नाथ की शिव के अंश भैरव जी में काटा ब्रह्मा काशीश ब्रह्म हत्या का पाप लगा तो धोई यही गाईश ओ आथ परिक्रमा कोई करे तो क्रिपा करे जगदीश कपाल मोचन धाम बनाए गौरी नाथ गंगा तट पे बिराजे स्वयम बोले नाथ जी महिमा बड़ी तीर्थों में काशी विश्वनात की करो जै जैकार बाबा बोलनात की गंगा जी के पावन घाट पे राजा हरेश चंद्रदानी मृतक पूत्र को लाई उनकी दिनहीन महारानी सत्य धर्म की रक्षा करते राजा हरेश चंद्रदानी कर मांगे महराज माया मुह को त्याग गंगा तक पे बिराजे स्वयम बोलनात जी महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनात की करो जै जैकार बाबा बोलनात की बड़ी मां बड़ी दिल्थों में आजी विश्वनात जी लग जैने दार वाव कोने लग जी कर दो कर दो सुनो काओ वालो सुनो शंका कड़ के वासियो ध्यान से सुनो एक जरूरी एहलान सुनो जिसने पूरे विंध्याचल प्रदेश में आतंक मचा रखा है और जो हत्याँ और लूट पार्ट के लिए दोशी है उसके लिए सरकार ने ये एलान किया है कि भैरव सिंग को जो भी जिन्दा या मुर्दा पकड़वाएगा उसे पचास हजार रुपे का इनाम दिया अरे भैया भारो शिंग का को नाति पकड़ेगा जो जादे लॉट पचेस करेगा ना भारो सिंग कुछ नहीं स्विधा प्रश छोन ची घटा जेगा भारो सिंग आदमी ठोले है सतान है सतान एकदम ठीक कहा थो भैया अरे राम से ये तलवार तो काफी सुन्दर है रे जरह निकाल तो इसे अरे जरा लेकर तो आ तलवार निकाल तो इसे अरे दरोगाजी ऑस तक कोनो ससुरकानाति नहीं निकाल सका आपका निकाल सकेंगे, निकाले जोट, लगाईए, दम लाके, महाच चपाथे हो, यहोच चपाथे हो, लगा करें, बुरा लगा करें, लगा जोट, थथरा रहा, लगा रहा, पेनी का जोट लगा, बत, अपका जोट, लगा जोट, लगा रहा, वेर्थ परिश्रम न करो, यह तलवार नहीं निकलेगी, और तुम याप राज न करो, यह तलवार इस गाउं के धर्मराज, स्वर्गी ठाकुर रूद्र प्रतापकी है, भगवान श्रिव ने, स्वयम उनके पूरोजों को, यह तलव पार दी थी, इसे तो सिर्फ इस धर्म पीठ का अधिकारी ही निकाल सकता है, यही श्रिव वर्दान की महिमा है, ओम नमस्षिवा, ओम गेंद्र हाराए तिलो चनाए, भसमांग रागाए महिश्वराए, नित्याए शुद्धाए दिगंबराए, तसमईनकाराए मंदा के ने सलिल चन्दन चर्चिताए, नंदिश्वर प्रमतनात महिश्वराए, मंदार पुष्प भह पुष्प सुपूजताए, तसमईनकाराए नमस्षिवाए उव पुपूज हुए परनाम गुरुदेव परनाम आयुश्मान भवपुत्रो तुम लोग अब संसारिक जीवन में प्रवेश कर रहे हो भगवान शिव तुम्हारी साहता करे आज आपका बेटा धर्मा गुरुकुल से शिक्षा पूरी करके लोट रहा है आप खुश है ना वर्शों के बाद ये मा आज उसे देखेगी खुशी से मेरा दिल धड़क रहा है स्वामी पता नहीं कैसा लगता है हमारा धर्मा वर्शों के बाद ये मा अपने लाल को देखेगी कर पूरा वर्शों के बाद रहा है करणा वतारं संसार सारं भुजगेंड्रहारं सदावसंतं मृदयार विंदे भवं भवानी सहितं नमामी भवं भवानी सहितं नमामी कर दो दो प्रशों के बाद रहा है कर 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 दो दो प्रशों के बाद रहा है कर दो प्रशों के बाद रहा जिनकी जटाएं गंगा की लहरें बाएं विराजी पार्वती पाप नश्ट करो जगत का अप्रभू जै हो काशी विश्वनाद की पार्वती पती महादेव जी विश्व पिता है शिव शकर मनो कामना पूर्ण करो प्रभू अपने ही जैसा दो मुझे वर्ण करना दो जी जैसे को जटीप मुझे विश्व पितान दो मुझे विश्व शकर प्रभू शकर जान अब दो कर दो कर दो कर दो अरे तुम को ही डूण रहा था मैं तुम को ही डूण रहा था मैं समझे पंडी अरे तुमने तो मेरी शादी करवा के मेरी जिन्दगी वर्वात कर दी सर्फ हुजा रहे हो अरे मेरी शादी के फेरे भी तुमने डलवाए मेरी शादी के उल्टी सीदे मंतरों का जाब भी तुमने ही किया ये सब कर करके तुमने मेरी जिन्दगी वर्वात कर दी समझे अरे का बात करते हो जजमान अरे हमने तो तुम्हारी शादी काशी पंचांग और मितला पंचांग देखने के बाद ही बड़ी निष्टा पूरवक करवाई थी अरे तुम्हारी निष्टा गई भाड में पंडित बड़ी निष्टा पूरवक करवाई थी अरे शादी होने के बाद भी रन्वा बना पूरे गाउं में गूम रहा हूं समझे मैं यहां हूं और मेरी घरवाली माईके में हैं समझे और जब भी उसको लेने को जाता हूं पंडित मुई दर करो जब भी मैं उसको लेने के लिए जाता हूं तो कोई न कोई अर्चन आ जाती है अभी देखो, दस मैने पहले गया था उसको लेने, तो पता चला उसकी दादी मर गई, फिर गया चार मैने बाद उसको लेने, जाओ मात, फिर लेने के लिए गया तो पता चला उसकी मौसी मर गई, और अभी परसों जाकर आया हूँ, तो मालूम चला उसका बैल, मैं, ऐसा करक तो सब विधाता के हाथ में है एक बात सुलो पंडित कान खोल करके अगर तुमने हमारी घरवाली का घरवाली का कोना नहीं करवाया तो मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा तहीं बोला हरकु भाईया आज तक इसने जिसकी भी चारी कराई है उसकी भी भी माइके में ब प्रणाम ठकराईन कहिए पंडित ची कैसे आना हुआ लो कर लो बात कैसे आना हुआ इस पंडित का काम ही है योग के रिष्टा लाना और विभा करवाना लेकिन यहां क्यों आया हो मैं तो अपने छोटे ठाकूर के लिए जमिंदार भानु सिंग की बेटी की शादी का तु आपने कोई उत्तर नहीं दिया हमें इस विशे में कोई बात नहीं करनी क्यों ठकराईन आप भी चाहें ठीक है ठकराईन अब तो हम सब के बहुरानी के देखे के इच्छा हां अब तो जल्दी छोटे ठाकूर के बहाग कर दे ही इस हवेले में चैल-पैल हो जाई खबर्दार आज के बाद जो इस हवेली में शादीव्या की भात की समझ गई ना तु मा जी अरे छोटे ठाकूर आ गए चोटे ठाकूर अरे छोटे ठाकूर आ गए कि मा आं मा, चल मेरे साथ क्या बात है मा, तुम कुछ बोलती क्यों नहीं मा तुम एतने घबराई हुई क्यों हो कुछ नहीं बेटा, मैं आज तुम से कुछ मागना चाहती हूँ मुझसे, सब कुछ तो तेरा है मा मुझे एक वचन दे बेटा एक वचन क्या, तुम उसे सौ वचन ले ले मा मेरे सर पर हाथ रखकर वचन दे कि जो मैं कहूंगी उसे तु पूरा करेगा अवश्य, क्यों नहीं मा मैं वचन देता हूँ मा बेटा, मुझे वचन दे कि तु जीवन में कभी विवाह नहीं करेगा जीवन अविवाहित रहेगा वेटा, मुझे वचन दे ठीक है मा मैं धर्म परताब ठाकुर धर्म राज रुद्र परताब सेहिं का पुत्र आज अपनी जन दात्री मा की चर्नों की सौगन दखाकर गन लेता हूँ कि मैं आज इवन अविवाहित रहूंगा जुग जुग जीओ मेरे लाल जुग जुग जीओ जुग फोले नाज जीओ सदा सुखिरो पुत्री बेटी तुम्हारे चेरे पे बहुत तेज है जो बतलार आए कि तुम्हारा भवश्य बहुत बुजवल है यह बहुत अच्छी बात है कि तुम्हों भगवान शिवकी पूजा करती हो लेकिन बेटी सोमवार का वरत एबन तीजवरत अवश्य क्या करो ये अत्यंध फलदाई है सोमवार का वरत करने से तुम्हारी सारी मनुकामनाई पूर्ण होंगी मन्चहवार प्राप्त होगा जिस तरह देवी पार्वती जिने सारे कटनाईयों का सामना करते हुए इसी वर्द के फलसरूप भगवान शिप को प्राप्त किया देवी पार्वती पर उन्हें किन कटनाईयों का सामना करना पड़ा सहस्त्र वर्स पहले हिमाले परवत्त राजा हिमाचल का राज्य था इन्ही राजा हिमाचल के हां भगवान शिप की पहली पत्नी सती का पुनर जन्म हुआ तो देवी पार्वती नाम दिया गया और देवी पार्वती भगवान शुप को प्राप्त करने के लिए कठोर तब करने लगी जिसे देख राजा हिमाचल चिंतित रहने लगे और उहोंने भगवान विश्णु के साथ उनका विवा तै कर दिया अच्छा जब ये समाचार देवी पार्वती को मिला तुवे अपने राजमहल को त्याग धनेवन में चले गई और कठोर तबस्या में लेन होगे जय श्यवशंकर जय भूलिणाथ औम नम्हाशिवाई ! औम नम्हाशिवाई ! औम नम्हाशिवाई! आप कौन है कहां से आई हैं आपके इस तपस्या का उद्देश्य क्या है और इस निर्जनवन में किसे प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रहे ही हो देवी इस धर्थी की कुवारियों के प्रियतो भगवान विश्णु ही है तुम कौन हो ब्रह्मचारी और मेरी तपस्या में विगन डालने का प्रयास क्यों कर रहे हो तुम कहां से आये हो हम ब्रह्मचारी का अप्रद धारण कर इधार उधर स्रस्टी की भलाई के लिए खुमते हैं और देवी आपने जो हमें आदर दिया है वो भी उचित ही प्रतीत होता है किन्तु देवी आप कौन है और आपके तपस्या का उदेश ही क्या है हे ब्रह्मचारी जब आप मेरी तपस से क्या उदेश नहीं जानते तो आपने भगवान विश्णु का नाम क्यों ले लिया मैं राजा हिमाचल की पुत्री राजकमारी पारवती हूं और शिवजी को प्राप्त करने के लिए तप कर रही हूं विश्णु और ब्रह्मा को छोड़कर शिव के समान पती पाने के लिए तप कर रही हूं परन्तु शिव वो तो संसार से बिलकुल अलग है भगवान विश्णु सर्वगुण संपन प्रतिष्ठित तथा कुलवान है परन्तु शिव उनके न तो वंश का पता है और न कुल का पता है जदैव अपने शरीर पर सर्व और भस्म लबेटे रहते हैं और क्रोधित होकर कहीं जंगल में अकेले बैठे रहते हैं देवी और तो और उन्होंने अपने क्रोध से स्त्रियों के प्रियक कामदेव को भी भस्म कर डाला है मैं तो कहता हूँ अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है अपने मन के विचारों को तुरंत बदल डालो अम्रित पान छोड़कर क्यों विश्पान करना चाहती हो देवी क्रोधित नहों देवी आपके मुख मंडल पर असंख्य चंद्रमाओं की कांती विराजमान है आपका रूप सौंदरे का खजाना है देवी इस प्रकार अपने सुंदर्ता को क्यों विर्थनष्ट कर रही हो आपसे विवाह के योग्यतों पिश्णु ही हैं उन्हें से विवाह करो शान्त ब्रहमचारी शान्त अब तु चुप हो जा तुझे ब्रामण होने के नाते मैं तेरा अपमान नहीं कर रही तुने तो वेद के विरुब शिवजी के अत्यांत निंदा की है तुझे प्रामण होने के नाते प्राण दंड भी नहीं दिया जा सकता अब मैं वेद, पुराण तथा स्मृति के वचनों के अनुकूल शिवजी का वर्णन कर रही हूँ कोई भी देपता उनसे शेष्ट नहीं है वे सभी के इच्छाओं के ग्याता पूर्ण ब्रह्म अलग जगदीश हैं उन्होंने ही ब्रह्मा जी को अपने श्वास मार्क से वेद क्रंथ दिये वही शिव सब के आधी मध्य एवं अन्त हैं उनके तेज और प्रताब को आज दिन तर कोई नहीं जान पाया है वे अपने भगतों को तीनों लोग प्रदान करते हैं तु अब तक शिवजी के गुणों को नहीं जान पाया है इसलिए तेरा वचन वेद के विरुध है यदि तु शिव को जानता तो धर्म के विरुद ऐसा वचन कभी नहीं कहता उनकी अराधना और पूजा से प्रहमा जी द्वारा निश्चित मृत्यों को भी बदला जा सकता है जो मनुश्य शिव जी की निंदा करता है उसे बहुत दुप्राप्थ होता है जो दुष्ट एवं अनाचारे ब्राह्मन शिव के विरुद है वे करोडों जन्मों तक दरिद्र ही रहा करते हैं हे ब्राह्मन तुने शिव के निंदा करके अपने लिए नर्ग कमार खोला है तेरा आदर करने से मुझे कोई भल प्राप्थ नहीं हुआ वरन समस्त पुन्य नश्ट हो गए अब तू सीधे अपने घर चला जा क्योंकि मेरा मन शिव जी में लग रहा है बाग जा यहां से जैसे तुमारी इच्छा देवी प्रभू मैं तो सदा से ही आपकी दासी हूँ मेरे चाहे करोडों जनब बेच जाए परन्तु मैं आपके सिवा अन्या किसी के साथ विवाह नहीं करूंगी हे स्वामी यदि मुझसे अगर कोई अपरात बन बड़ा हो तो उसे शमा करें और इसी समय मुझे अपने दर्शन दे कर खृतात करें यदि आप आज प्रकट नहीं हुए तो यह माचल पुत्रीव पारवती अपने प्रान्त याग देगी प्रभू प्रकट हो ये प्रभु प्रकट हो ये प्रभू प्रकट हो ये पूछ रही धर्टी अंबर से, पूछ रही कणकण से पूछ रही धर्टी अंबर से, पूछ रही कणकण से कहा हो मेरे भूल नात जी ढून रही मैं कब से मेरे शुजी तुम कहा हो, मेरे भूली तुम कहा हो मेरे भूले तुम कहा हो, मेरे भूले तुम कहा हो पूछ रही धर्टी अंबर से, पूछ रही कणकण से कहा हो मेरे भूल नात जी ढून रही मैं कब से मेरे शुजी तुम कहा हो, मेरे भूले तुम कहा हो मेरे भूले तुम कहा हो इस जीवन की तुम्हें इस जीवन की तुम्हें विठाता और न कोई दूजा मेरे भोले तुम्हें मेरे शंकर तुम्हें मेरे भोले तुम कहाँ हो जनम मिला जब से धर्ती पर तक से मिला तिखानी तुम्हो मेरे शिवशंकर जी मैं ही सती भवानी जनम मिला जब से धर्ती पर तक से मिला तिखानी तुम्हो मेरे शिवशंकर जी मैं ही सती भवानी अब तो आओ मेरे स्वामी आज मुझे अपना रो मेरे शुचे तुम कहाओ मेरे बुने तुम कहाओ मेरे शंकय तुम कहाओ, मेरे भूने तुम कहाओ आखों में है तुम्हारी सूरत होटों पेशिवना, बारं बार करूं मैं प्रभुजी तुमको नमन प्रणा आखों में है तुम्हारी सूरत होटों पेशिवना, बारं बार करूं मैं प्रभुजी तुमको नमन प्रणा मुझ परताया करो मेरे शंभो अपनी कृपावर सादों मेरे श्यु जी तुम कहाओ, मेरे भूने तुम कहाओ मेरे शंकर तुम कहाओ मेरे भूरे तुम कहाओ पूछ रही धर्डी अंबर से पूछ रही कनकन से कहा हो मेरे भूलिनाथ जी ठोणन रही मैं तब से मेरे शुझी तुम कहा हो, मेरे भूले तुम कहा हो मेरे शंकर तुम कहा हो प्रभु प्रभु आप प्रभु आप प्रभु उठो पार्वती प्रभु उठो तुमने हमारी जितनी आराधन और तपस्या की है उतनी आज तक किसी ने नहीं की तुम्हे ग्रहन करके हम भी पवित्र होते हैं यदि भी हमारा अताप और संयम द्रड़ हैं परन्तु तुम्हारी तपस्या ने उसे भी हिला दिया तुम ख्रोध न करो, हम लें ये सब बात रह्मचारी बन कर तुम्हारी परिक्शा लेने के लिए कि तुम तीनो लोको की माता तथा देवी हो, उत्पत्ति पालन तथा प्रलय तीन गुण रखती हो, तुहें तीनो लोको को आनन्द देने वाले हो हे देवों के देव महादेव, यदि आप मुझ पर वास्तम में प्रसन हैं, तो मुझे अपनी इच्छा अनुसार वर दीजिए, आप मेरे पती होकर इस संसार की रीती के अनुसार मेरे साथ विवा किजिए हे गिरजे, तुमने जो बरदान मांगा है, हम उसे स्विकार करते हैं, शीग्रही हमारा और तुम्हारा विवा होगा पुत्री पारोती, पिता श्री, बाता श्री, गिरजा पुत्री, बिना किसी सूचना के तुम इस वन में चली आई, हम सभी लोग कई महनों से ढूंड रहे थे तुम्हें, पर चिंता का कोई अधिक विशे इसलिए नहीं था, क्योंकि तुम रूपवान तो हो ही, साथ साथ समर्थवान भी हो, और हर परिस्थिते में तुम अपन पुत्री, तुम्हें इस विवा से कोई आपती तो नहीं, यह तो इसका सौभाग्य है कि जगत पालक विश्णुजे ने हामी भर्दी है, पार्वती, तुम इस विवा से तो प्रसंद हो ना, हे माते, यह कैसी विदंबना है, कि तुम जन्नी होकर भी, पुत्री के मन को न स सकी, मैंने उन्हें अपने मन में बसा लिया है, जो देवों की देव, इस प्रमांड के स्रिजक है, पुत्रे कहें तुम ब्रमाजी के विशे में तो बात नहीं कर रही, नहीं पिता श्री, मैं उनके बारे में नहीं कह रही हूँ, मैं उनके बारे में कह रही हूँ, जो बर् मेरी तपस्या से प्रसंद होकर उन्होंने भी मुझे अपनी अधांगनी स्विकार कर लिया है महराज जब मैं विश्णु लोग गया था तो विश्णु जेनी भी मुझसे यही कहा था पारवाती जिस्थे चाहे उसी से उसका विवा करें लेकिन पुत्री, वो है कौँँ नारायन, नारायन से नारायन, परणाम मुनिवर, हे देवी पारवती, सोड़ा पर्थम आप अपने पिता श्री से ये वचन लेले, कि आप जिन से कहेंगे, पुरोहिजी और नाय जी, उन्हें ही जागरति लग चड़ाएंगे, मुनिवर, ए इस विशे में हमें जानकारी तो होने ही चाहिए, हे ही माचल महराच, क्या आपको इतना जानना काफी नहीं होगा, कि वो देवोग के देव, विश्वड रचैता, जगक च्रिजक, जयो भोले नारायन, सुनिये, अरे ओप रोई जी, आप हमें कौन से निर्जनिस्थान पर ले आये हो, यहाँ तो चारो और शूनी ही शूनी दिखाई देता है, प्राण बचाना भी असंभाव है, और वो देखो दूर अघोरी को, कैसा भयानक साप अपने गले में लटकाए हुए है, आप शीगरु वापस चलिए, और पारवती जी के लिए कोई योग्य वार ढूंडिए, यह व्यक्ति गिर्जा के लिए आयोग्य है, तो चुप क्यों नहीं रहता मुर्ख, क्यों व्यर्सिव पर लाप कर रहा है, चल मेरे साथ, भॉले नात की जै हो, अब ब्रहाम मरदेव, आप दोनों कौन है और किस कारे है तो यहां आए है, रभू, हम हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं, मैं हिमाचल नरेश का राज प्रोहित हूँ, हिमाचल नरेश की पुतरी, राजकुमारी पारवती आपसे विवा करना चाहती है, अता, हिमाचल की और से लाई गई यह भेट, सुख्यार करने की आपार करपा करें, पुरोहित, यह उचित नहीं है, महराज हिमाचल परवतों के राजा है, धनवान है, इसके विपरीध हम, निर्धन है, मित्रता, शत्रुता तथा विवाह, समान बलवालों के साथ ही करना चाहिए, दैव उन्हें बहुत कश्ट उठाना होगा, राजपुत्री है, उनका विवाह तो किसी राजा के साथ ही होना चाहिए, और दूसरी बात यह है, कि इस दिलक के भेट स्वरू, पर उसकार में तुम्हें धन भी नहीं मिलेगा, हम तो तुम्हें केमल थोड़ी सी भस्म दे सकते हैं प्रभू, आपके एगर भस में मिल जाए, तो जीवन धन्य है, जैन होने लागे अरे ओप रोई जी, ये क्या भस्म दे लिए उस अगोरी से, कुछ देदो बाबा भगवान के नाम पे, देदो बाबा, ये ले रख, भाल तु की मुसीबत पता नहीं क्यों ले लिए थे सोना, सोना इस तरह उन्होंने सारे कठनाईयों से लगते हुए भगवान शिप को प्राप्त किया, बेटी, तुम्हें शायदिये ग्यात नहों कि पारवती जी अपनी तपस्या के कई वर्ष इस विंद्याचल प्रदेश में विविताय थे, और उन्होंने सोयम एक शिवलिंग भी अस अच्छा, तो मैं चलता हूँ बेटी पारवती जी द्वारा स्थापिज शिवलिंग यहीं कहीं है, तब तो हम इस शिवलिंग को अवश्य ढूंडेंगी और इसका अभिशेक भी करेंगी यह क्या शिवानी, आज सुबे से तुम लुटिया लेकर चली आई हो शिवलिंग दुन्डे जंगल में, अब तक तो मिला नहीं, पता नहीं मिलेगा भी या नहीं अरे, हमें पूरा विश्वास है, मा पारवती द्वारा स्थापिज शिवलिंग, हमें जरूर मिलेगा तेरे इसी विश्वास के कारण तो हम इतने देर से इन जंगलों की खाप चान रहे हैं शाम हो गई, आप तक तो कुछ पता चला नहीं, अब घर चलते हैं, पता नहीं कोई जंगली जानवा राज है अरे सूरज चलने में अभी थोड़ी देर है, थोड़ा ओर ढून लेते हैं योगी राज में कहा था यहीं कहीं होगा, लता तुम कुछ बोल दी क्यों नहीं अरे ये दोलों कहां चली गए सला चलने में अर चलेद हैं जो कोई वोड़ी थे दोलों कहांदे हैं गिर्थ बाप गलादो फजय हो दोगा है झाल झाल यह तो अवश्य वही शिवलिंग है जिसे माता पारवती ने स्थाफिक किया था कर दोर्ण है पुट्री जरो मत यह शिवलिंग हमें अध्यंत प्रिय है और हजार अवर्शुबाद किसी ने इसका अभिशेक किया है तुम जो वर मागोगी वो आज हम तुमें देखे आज पावंत रेयोदशी है बोलो क्या इच्छा है तुमारी हम क्या मांगे आज तो हमारे जीवन धन्य हो गया स्वयम शिव और पारवती आज हमारे साथ हैं अब तो और कोई अभिलाशा ही नहीं बची देवों में देव महादेव आपकी दर्शन से ही हमारे जीवन धन्य हो गया पुत्री स्वार्न चाहिए रत्न चाहिए वस्त्र महल या फिर राज्यसत्ता जो भी तुमारे इच्छा होगे हम पूर्ण करेंगे हाँ पुत्री तुम भायमुक्त होकर मांगो जो मांगना है मांग लो पुत्री संकोच न करो हे प्रभू आप तो अंतर यामी हैं आप हमें बता सकते हैं कि हमारा विवा कब होगा तुमारा विवा अतिशीक्र होगा पुत्री परन्तु हमारे पती कैसे होगे बोलो तुम्हें कैसा पती चाहिए जो रूपवान हो नहीं जो धनवान हो नहीं जो संपूर्ण विश्व का राजा हो? नहीं तो फिर तुम्हें कैसा पती चाहिए? हमें ऐसा पती चाहिए जो धर्म का राजा हो धर्म राज हो सुन्दर, आति सुन्दर तथास्तो, सुभाग्यवती भवा अखंड सुभाग्यवती भव सब की कामना शिव के समान ही पती हो हर युवती का नील कंठ शिव को पूजो तो आशिश हो पार्वती का ओ दे वर्दान शंभू नारी को अखंड सुभाग्यवती का ये तो सचमुष के भगवान थे हमने तो भगवान से वर्दान पाया है लता लता तो हम सब कहा हो अरे यहां तो कोई नहीं है कही हम सपना तो नहीं देख रहे ये तो सवयम भगवान शिव और मा पार्वती ही थे कहते हैं शिव भूले नात जी बड़ी ही दीन दयाना भूले से भी पूझे कोई तो शिव उस पे हो करे पाला पिल्व पत्र जल शिव पे चले तो हो अभी येक निराला संकट हर ले नात जी वर दे दीनाना गंगा तक्त बिराजे स्वयम भोले नात जी मही मानिराली ताशी विश्व नात की बोलो रे जै बोलो बाबा भोले नात की शिवानी जी पिता जी बेटी शिवानी मैंने तुमारा विवाह अपने बच्मन के मित्र भानु सिंग के लड़के कुमर विरेंदर के साथ मैंने तै कर दिया है और विवाह शिवरात्री के दो दिन बाद निचित हुआ है क्या आपने हमसे पूछने की आवश्यक्ता नहीं समझी मैं तो निचिन्त हूँ बेटी के जब स्वम शिवजी ने और मा पारवती ने तुम्हें मन चाहेवर की प्राप्ती एवं अखंड सोभाग्यावती होने का वरदान दिया है तो सब मंगल ही होगा मंगल ही होगा यही है हमार मन चाहावर गृसे अनजाने में शिवानी ने उनके शिवलिं का विशेट कर लिया तो उसे अखंड स्वभाग्वती का वरदान दे दिए और अब तो तो शिवरात्री के दो दिन पश्षात शिवानी का विवा भी होने वाला है आज तो शिवरात्री है माते और देखिये ना शिवानी शिवरात्री कैसे धूमधाम से मना रही है शिवरात्री आईरी शिवरात्री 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 शिवरात नंदी पर शिव शंभ विराजे, जगत पती विश्वनात, जगत पती विश्वनात, शुब रात आये, शिव रात आये पावन पर्व है शिव रात्री का, शुब विवा है शिव पार्मती का राज ही माचल के घर आये, जब शिव की वारात, भूत पिशाच प्रेत चिग धाने, जीव जन्त सब साथ नारायन, नारायन, जे ओशिक्यंकर भोलेना वाले रूप में, वाले शक्तर देख समीना बिर्टा, बंटप से उच्या, इसके पेटी से तेरी शादी नहीं होगे नारायन, जे हो शिव शम्भू बोलेना, देखा परभू आपने, माते सरस्वती ने तो शिवानी का विवा भंकरा दिया, और आपने तो उसे मंचाहपती का वर्दान दिया था, अब उसका क्या होगा परभू? जो होगा उचित ही होगा, देवी सरस्वती ने जो भी कुछ किया, उसके पीछे उनका क्या उद्देश्य है, ये तो वही बता सकती है. आज मेरी शादी तेहेश की कारण नो हो सकी, मेरी बारात भी वापस चली गई, और मेरे पिताब उस दुष्ट के घर बारात वापस लाने की भीग मांग रहे होंगे, नहीं करने है मुझे उसका अश्र शादी, नहीं जीना है मुझे, अब मेरा इस अंसार में जीने का रहा ही क्या, मुझे नहीं जीना, मैं विश्पीलूगी, मैं मर जाओंगी, तुम यह क्या कर रही हो, जीवन इश्वर की देन है, इसी यू नस्त न करो शिवानी, तुम यहां क्या कर रही हो, वहां सभी तुम्हें ढून रहे हैं, और पिटाजी भी लड़के वाले के साथ वापस आ रहे हैं, नहीं, नहीं करना मुझे उसका वरंड, नहीं करनी मुझे उससे शादी, वो कायद नहीं हो सकता हमारा पती नारायन, नारायन, जयो बोले नाथ, तो यह होंगे तुम्हारे पती, क्यों धरमपरताप, तुम्हें तो शिवानी पसंद है न? योगी राज आप यहाँ, आप कौन है योगी राज, परिचय बाद में, पहले मेरे प्रशन का उत्तर दो, क्या शिवानी तुम्हें पसंद है, हाँ, किन्तु, किन्तु उन्तु बाद में इसके मन की बात मुझे पता है, धरमपरताप और शिवानी, आज तुम दोनों का व जिवा होगा, किन्तु मैंने आज जीवन विवाना करने का प्रण लिया है, शिवानी भी वचन वद्ध है, कि आज वो कर लेगा आत्मात्या, पुत्र, सिर्फ तुम उसके प्रानों की रक्षा कर सकते हो, एक तरफ एक इंसान का जीवन, और दूसरी तरफ तुम्हारा वच हाँ, धर्म की रक्षा के लिए मैं करूंगा विवा, तुम दोनों का विवा, अभी भगवान शिव के समक्ष होगा, जय बोले नात् तुम क्या जानों, तुमको अपना मीत बनाया है, मन मीत बनाया है अक्षर अक्षर की आश्रिंगार तुम्हें गीत बनाया है तुम क्या जानों, तुमको अपना मीत बनाया है, मन मीत बनाया है तुम क्या जानों, तुमको अपना मीत बनाया है, मन मीत बनाया है अक्षर अक्षर की आश्रिंगार तुम्हें गीत बनाया है तुम क्या जानों, तुमको अपना मीत बनाया है हाँ तुम क्या जानों, तुम क्या जानों, तुम क्या जानों आजा जुमकी आजा, आजा जुमकी आजा प्रणाम माजी खुश रहो, क्या बात है? प्रणाम करो पहुच हो प्रणाम, तेरी घरवाली आई है, इसलिए बहुत चेकरा है नहीं माजी, माजी, आप तो त्योहार मनाईए खुश या मनाईए, खुम धूम धड़ाका होगा मैं तो पूरे गाउं को जा रहा हूं खुश खपरी सुना आने के लिए क्यों तेरी घरवाली का गौना हुआ है? नहीं माजी, आपको नहीं मालूम छोटे ठाकूर इस अवेली में पहु लेकर आ रहे हैं क्या बक्वास करता है? तेरा दिमाग खराब हो गया है सुबर सुबर भांग पी लिए क्या? नहीं माजी, कसम खा कर कह रहा हूं कसम से धर्मा ठाकूर ने विवहा करके तवेली की ठाकूर खांदान की आन की धर्म की शान रख लिए माजी यह क्या किया तुने धर्मा? वही रुक जाओ धर्मा माँ, हमें आशिर्वाद दीजिए क्या आशिर्वाद दे तुम्हें? तुम्हारे सुहा की जोड़े में हमें विनाश नजर आता है विनाश? पर कैसा विनाश माँ? धर्मा का विनाश, ठाकूर वंच का विनाश और तू लेकर आई है यह विनाश माँ, आप नाराज नहूँ, आपके बेटे तो एक महन इंसान है यह तो साक्षा धर्म की अफदार है आप जानती है माँ, जब हम और हमारे पिता जी पूरी तरह से बेसहारा थे और हमारे खांदान की प्रतिष्ठा दावपर लगी थी यदि माँ उस परिस्थिती में इन्होंने हमारा हाथ न धामा होता तो माँ, आज हम कहीं के नहीं रहते और आप तो धन्य है माँ, जो आपने एक महान पुत्र को जन्म दिया है और आज हम अपने आपको इस संसार की सबसे भाग्यशाली स्त्री मानते हैं हमें आशीरवाती जे माँ आओ मेरे साथ आओ बेटी, यह है तुम्हारे ससूर रुद्र परताप सिंग धर्मा के पहले इस विंध्याचल प्रदेश की यह धर्मा अधिकारी थे उनकी जुबान से निकला हुआ एक एक शब्द यहां का कानून था चारों तरफ धर्म और नयाय की गूंच थी किन्तु यहां एक पापी तुष्ट भैरव सिंग भी था जो हमेशा इस कोशिश में रहता था कि वो तुमारे ससुर की प्रतिष्टा को कैसे गिराए और एक दिन चुटू मुझे थाकूर थाकूर सहाब इसने मेरी बहू के साथ बलातकार करने की कोशिश की है इसे कड़ी से कड़ी सजा दीजिए थाकूर सहाब कड़ी से कड़ी सजा दीजिए सभी साक्ष्यों के आधार पर यह सिद्ध होता है कि धैरव सिंग ने मोहन की पतनी सीता के साथ बलातकार की कोशिश की जो अपने आप में जगन्य अपराध है अपराधी के पुर्वितिहास को देखते हुए यह बात निश्चित है कि इसका अब इस विंद्याचल प्रदेश में रहना उचित नहीं है इसलिए मैं रुद्य प्रताप सिंग भैरव सिंग को आदेश देता हूँ कि वो आज इसी छण अविलंब विंद्याचल प्रदेश को छोड़ कर चला जाए और आज के बाद इस विंद्याचल प्रदेश का कोई भी नागरिक ना उसे शरन देगा ना ही अंजल देगा अगर कोई ऐसा करता पाया गया तो वो भी इस धर्म पीट का दोशी होगा तु पश्ताएगा ठकौर मत अस्थ ठकौराइन ठकौर साब ठकौर साब मंदर में आप भूशनों की चोरी होगी ठकौर साब ठकौर साब मंदर से आप भूशनों की चोरी की है पुजारी जी आप भूश में तो है इतना बड़ा इल्जाम ये जूट बोलते हुए आपके जबान कट क्यों नहीं गई जूट मैं जूट बोल रहा हूं तो ये क्या है ठकौर साब मंदर के आप भूशन इसके घर से मिले नहीं ठकौर साब मैंने चोरी नहीं कि ये मुझे फचाया जा रहा है इसकी भूली सूरत पर मत जाईए यहीं चोर है नहीं नहीं आप भूशन का मोहन के घर से मिलना इसे दोशी साबित करता है सजा सुनाने से पहले मैं आदेश देता हूं कि मोहन शिवरात्त्री तक सारे आभूशन वापस कर देए पुजारी समझता है देख कैसा है तेरा इंसाफ इंसाफ के पुजारी देख तेरे इंसाफ की मौत को तेरे ज्याए ने मेरे कुल का नाश किया है मेरा बेटा मेरा नाव तेरे गलत पैसले की वज़े से आत्माता कर बैठा हूं मेरी वहूफ शिवरात्री के दिन विद्वा हो गई तेरे वहू विद्वा हुई है ठीक उसी तरह तेरा बेटा अपने शादी के बाद की पहले शिवरात्री को मर्ड़िगा तेरी वहुव विद्वा होगी वह होगा उसके नाश का का नश मेरे ज्खकुण वैश के जिनाश का कारण और सुट अकान मृत्यू को प्राथ होगा तेला होगा सर्वनाश थाकुर! यह मेरे दिल की आवाज है! और यह है मेरा श्राफ जो तुझे भोगनाई होगा! मेरे श्राफ को, पिधातकों भूदा करना होगा थाकुर! पंदच थाकुर सहाब मेरे विश्वाच कीजे थाकुर सहाब मैं भगवान शिव की कसम खाकर सच कहता हूं थाकुर सहाब थाकुर सहाब मैं अगर जूट बोल रहा हूं तो भगवान शकर मेरे प्राण हर ले थाकुर सहाब हे भोले नाद हे शिव चंकर अगर मैं जूट बोल रहा हूं तो इनसाब आपके हाथ में है मैं ने बहुत बड़ा पाप किया य्शाब मैंने ही मैंने तो contributor के लिए वह उससिं misirm हूं कर अब हुश्णों की मंदर से चोरे करवाई ती डाज दिर्जाब है रुद्र प्रताफ है का रुद्र प्रताफ हम तुम्हारे पुर्वश हैं विंद्याचल प्रदेश के धर्म राज धर्मादिगारी यह कैसा न्याय किया तुम्हारे कारण एक मासूम को प्याम त्यागना पड़ा तुने ऐसा कैसे किया रुद्र प्रताफ कान बंद करने से हमारी आवाज बंद नहीं होगी तुने अन्याय किया है तुझे मालूम है ना हमारी कठोर तपस्या से प्रसंद होकर जब भगवान शिम ने अपनी तलवार दी थी तब उन् पुत्र प्रभू तुम्हारी कठोर तपस्या से प्रसंद होकर हम यह तलवार तुम्हें सौपते हैं इसकी सहायता से तुम विंध्याचल प्रदेश में धर्म और न्याय को इस्थापित रखोगे उत्र यह तलवार अविजित है इसे धारन करते ही तुम्हें मेरी शक्ति समाहित हो जाएगी किन्तु ध्यान रहे तुमसे या तुम्हारे वंशच से किसी से भी यदि कोई गलत करना होगा जैसे आग्या प्रद्यां कि अ कि अ कि तुमने गलत फैसला कर दिया रुद्र प्रताब तुम्हें इसका फल भोगना पड़ेगा तु अब शिव जी के तलवार का अधिकारी नहीं रहा तेरा अधिकार खत्म हो गया मैं हर जनम में आभी की पत्नी बनू और मेरी सुहाब का दीपक सदा ही जलता रहे होता है कभी कभी ऐसा भी होता है ठाको रुद्र प्रताब होता है जुद्र परता है जुद्र प्रता इख एज ठाको छ applying रुद्र प्रताप, तुने मुझे देश निकाला दिया था ना, देख, आज भेर और सेंग तुझे प्राण निकाला दिया था है प्राण निकाला दिया था है भेरो भेरो से मैं तुम्हें मित्यों धंड देता हूँ लेठ गुरायम तेरे करवा चोप का उभार यह तेरे पती का कफन मेरा उभार अच्छा लगाना होता है कभी कभी ऐसा भी होता है भेरो याद रखना एक दिन यही तेरा कफन बनेगा यही तेरा कफन बनेगा इस तरह मेरे सुहा को भेरव सिंह ने उजाड डाला उस समय तुमेरे गर्भ में था मैंने प्रदिशोत की ज्वाला को दबा डाला तुझे जन्म देने के बाद मैं तुझे ऐसा बनाना चाहती थी कि तो अपने पिता के अधूरे न्याय को पूरा कर सके और तभी मोहन की मा के श्राब के एक एक शब्द मेरी कानों में इस तरह कूँजने लगे कि मैं परेशान हो उठी एक दिन एक योगी राज आए और मैंने उनसे तुम्हारा भविश्य पूछा उन्होंने बताया कि बच्चे के जन्प के छटी दिन विधाता स्वेम आकर अपने दूद चित्रगुप के रूप में उसका भविश्य लिखते हैं और छटे दिन मैं तुम्हारे लिए पूरी राज जाकती रही पुत्री क्या बात है पुत्री तुमने हमारा मार क्यों व्रुद्ध किया आपके दर्शन प्राप्त कर मेरा जीवन धन्य हो गया ये विद्वा अपने पुत्र का भाग्य जानना चाहती है लेकिन ये तो धर्म के विरुद्ध है परंतु आपको बताना होगा फिर भी तुम हट कर रही हो तो सुनो तुम्हारे ये पुत्र धर्म परायन मात्र भूमी की रक्षा करने वाला एम अपनी मा का अज्यकरी पुत्र होगा जिसका ये श्यारों दिशाओं में फैलेगा ये द्रखायू होगा परंतु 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 क्या देव तुम्हें एक बात का ध्यान रखना होगा पुत्री कि तेरह ये पुत्र कभी विवाह न करें अगर उसने विवाह किया तो विवाह पशात प्रथम शिवरात्री के दिन तेरे इस पुत्र की मृत्यू हो जाएगी यही विधी का विधान है जिसे कोई नहीं टाल सकता मेरे मिर्त्यू के डर से मां तुमने इतनी बड़ी बात मुझसे छुपा के रखी भैरव सिंग ने मेरे धर्मात्मा समान पिता की हत्या कर दी मां अब मैं अपने पिता के अधूरे नयाय को पूरा करूंगा अब तो मेरी जिन्दगी का एक ही मकसद है धैरो सिंग का वत्व मां, मां आप चिंदा न करें इन्हें कुछ नहीं होगा आप जानती हैं हमें स्वय शिर्जी और मां पार्वती ने अशिर्वार देकर वर्दान दिया था कैसा वर्दान? मां एक दिन हम अपनी सहीलियों के साथ पन में जा रहे थे तब देख लेना मा, हमारी सुहाग का दिपग इस संसार में हमेशा जलता रहेगा अब चाहे इसकी बीच कोई भी क्यों ना आ जाए पर गौरी शंकर का वर्दान विफल नहीं जाएगा जय ओ शिव शंबू, नारायन, नारायन आओ पुत्रनारत, ये क्या हो गया? धर्मप्रताप और शिवानी का विवा? अब तो विधी के अनुसार शिवरात्री की दिन धर्मप्रताप की मृट्ट्य वर्टल है अब शिव जी के वर्दान का क्या होगा वैसे भी समस्त भू लोग में ब्रह्मा के विधान में शिव जी भी कोई अस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं समस्त भू लोग में अच्छा तो देखते एक तरह भगवान शिव का वर्दान और दूसरी तरह ब्रह्मा का विधान आखिर विजय किसकी होगी माहा देव शिव विश्वनात जी हैं काशी जिन का धाम जब मन मेरे महा मंत्र तू पंचाक्षर शुभ नाम ओम नम शिवाए ओम नम शिवाए महा देव शिव विश्वनात हैं काशी जीन का धाम जब मत मेरे महा मंत्र तू पंचाक्षर शुभ नाम ओम नम शिवाए ओम नम शिवाए जटा में जिन के हर हर बहती पती तपान गंगा नेल पंच बाधों परदारे गले में सप बुज़ंगा डमरू और त्रिशूल हात में धैर दक्ष की माला भाल पे सोहे शिव के चंदा शंभू का रूप निराला शिव के दर्शन से मिट जाते लोब मोह मद काम जगमन मेरे महामंत तू पंचाक्षर शुगना ओम नमा शिवाए ओम नमा शिवाए हरु हरु मारे हरु हरु मारे विश्वनात शिव सोमेश्वर शिव मल्लिकार जुन शिव है ओमकारेश्वर महकालेश्व केदारनात शिव जी है भीमा शंकर त्रयंब केश्वर नागेश्वर घुश्मेश्वर वैदनात है शिव शंकर जी सेदु बंध रामेश्वर बारह जो तिर लिंगो प्राणी भक्ति से करे लो प्रणां जब मन मेरे महामंत्र तू अंचाक्षरिश्वर नाम ओम नमा शिवाई ओम नमा शिवाई शिवस्वरूम है विश्वदाथका तारतनाथ है शंकर लेख्याई पाशी निया सयम विराज है नाथ बने विश्वेश्वन विश्वनाथ के नित पूजन से नित दे सभी अभी शाप जो तिरलेंगों के दर्शन से जन्मों के कटते पाप विश्वनाथ के महिमा जग में पावन ललेत ललाम जग मन मेरे महामंत दू पंचाक्षर शुबनाथ ओम नमा शुभाएएई ओम नमा शुभाएएई जै श्री राम जै श्री राम जै श्री राम राणाम अचारे जी आपने हमें बुलाया हाँ पुत्री भगवान शंकर के आशिरवात से छोटे ठाकुर जब से विंद्याचल प्रदेश के धर्माधिकारी बने हैं चारों और शांती है और भैरों का आतंक भी खत्म हो गया है ठाकुराइन मेरा विश्वास है कि छोटे ठाकुर बहुरानी के साथ काशी जाएं और जिस शिवत्रिशूल पर काशी ठहरी है उस शूल टंकेश्वर महादेव का अभिशेक करें तो अवश्य श्राप मुक्त हो ज ले जाओ जैसी तुम्हारी इच्छा मा आज तो हमार नहिया धन्य हो गई आप जानत से छोटे ठाकुर इही नहिया पर बड़े ठाकुर भी काशी आवत रहे हमुके जानके बड़ी खुशी भाईल है कि आप विंद्याचल प्रदेश के धर्मराज हो गईल है बिटिया जा अरे नाव आले भाईया जरा सुनो अरे उधर देखिए ये तो अपने योगिराज जी लग रहे हैं अरे भाईया नाव जल्दी उसकी नारी लेचलिये हाँ विंद्या जैयो शिवशंकर जैयोगिराजी पैठिये योगिराजी आप यहाँ योगिराजी आपने तो हमें कोई आशीरवाद ही नहीं दिया मैं सब जानता हो पुत्री तुम अपने पती को श्राप से मुक्त कराने के लिए शूल टंकेश्वर का विशे कराने जा रही हो आप तो अंतर यामी है आप हमें ये बताएए क्या ब्रह्मा जी के विधान को ब ब्रह्मा जी की विधान को भी बदल सकती है और हमारे साथ तो शिव जी और मापारवदी का वर्दान भी है शिवानी ये क्या विवाद कर रही हो जीवन और मृत्यू तो मनुष्य के साथ जुड़े हुए हैं और मैं तो भगवान शिव से यही कामना करता हूं कि जब तक जीवन है मैं धर्म और नयाय की रक्षा करता रहूं अवश्य फुत्र मेरा आश्रवाद तुम्हारे साथ है और इसे ये कैसा संयोग कहा जाए कि भगवान शिव और मापारवती विवाद के बाद पर्थम काशी में ही आये थे और तुम लोग ये विवाद के पशात काशी नहीं जा रहे हूं सेच आप हमें ये बताईए कि भगवान शिव और मापारवती काशी कैसे आये थे भगवान शिव और मापारवती विवाद पशात विंद्याचल आये हुए थे विंद्याचल में जब उनके परवास का पता उनके अंश विस्वनाजी को हुआ तो शिव पार्वति यह हमारी प्रिय भूमी काशी लग रही है यहां के द्रश्य अत्यंत सुन्दर और मनोहारी है यह भूमी हमें बहुत प्यारी है जानती हो क्यों तुम्हें तो याद ही होगा प्रिय त्रिस्टी के प्रारंब में यह धर्ती पूर्ण रूप से जल में डूबी हुई थी और हमने और तुमने दोनों ने मिलकर अर्ध नारीश्वर का रूप धारंड कर प्रत्वी के एक भाग को जल से निकाला जिसका नामकरन काशी के रूप में किया तत्पशात हमने शिरी ब्रह्मा एवं शिरी विष्णो के उत्तथी कर उन्हें इस त्रिस्टी का विस्तार एवं लालन पालन का अधिकार पतान किया यही है इस त्रिस्टी की रधम पावन धर्ती काशी हाँ प्रभू एक एक घटना क्रम जैसे कल के ही बात लगती है प्राप्त कर लिया और प्रभू ब्रह्मा जी और विष्णुजी ने इस भूमी के लिए कितना भयान कर युद किया था और और मुझे उनके युद्ध को रोपने के लिए स्वयम हस्तक्षेप करना पड़ा था और हाँ देव और तब आपने ब्रह्मा जी एममश्रिव विष्णुजी को चारों वेदों की माता गायत्री का महमंत्र दिया और वेदों के ज्यान के साथ पंचाक्षर ओम नमस्शिवाय का मोल मंत्र दिया और प्रभू यहां के द्रिश्वी कितने मनोहारी है कि यहां से जाने के इच्छाई नहीं हो रही अब तो इस का आशी नगरी से अत्यान प्रीत से हो गई है केलाश जाने के इच्छाई नहीं हो रही प्रभू तो हम यहीं निवास करते हैं परंतु हमारे कैलाश का क्या होगा जये शिव संभूः जये भोलेनाथ विश्वनाथ जी आप और यहाँ हाँ प्रभू आपके दर्शम के लिए मेरी आखे तरस रही थी जब मैंने सुना कि आप और देवी पारवती विंद्याचल परवत पर निवास कर रहे हैं तो मैं आपके दर्शनों के लिए विंद्याचल गया पर वहाँ पता लगा कि आप आनदवन काशी में विराज रहे हैं प्रभु आपके लिए दर्शिनों के लिए व्याकुल मैं यहां भागा भागा चलाया। विश्वनाची, हम आपकी भक्ती से अत्यम्त प्रसन्न हैं। बोलिये क्या चाहते हैं। हम आपकी हर इच्छा पूरी करेंगे। हे कहलाशपती, हे विश्व के नाथ, चंद्रभाल, मैं आप ही का अंश हूँ, आपका सेवक हूँ। आपने इस काशी नगरी में देवी पारवती के साथ पधार कर, हम पर बहुत बड़ी कृपा की है। विश्वनाची, हम में और आप में कोई अंतर नहीं है। हम तो आपके दर्शन के लिए ही पारवती के साथ यहां आये थे। आप तो हमारे ही अंश है। हे प्रभू, मेरी इच्छा है कि आप सभी देवताओं और रिश्यों के साथ इस काशी नगरी को अपनी राजधानी बनाकर देवी पारवती और अपने गड़ों सहित यहीं पर निवास करें। हाँ बोलेनाथ, आप विश्वनाथ जी के अनुरोध को स्विकार करें। यह स्थल तो मुझे भी अत्यंत प्रिये है। देवी, आपने विश्वनाथ जी के अनुरोध को स्विकार कर इन्हें और हमें दोनों को कृतार्थ किया है। और हम आज इस नगर को अपने विवाह के उपलक्ष में आपको भीट करते हैं। आज से ये काशी नगरी हमारी राजधानी होगी। और हम इस नगरी को वर्दान देते हैं कि ये इस प्रत्वी पर रहकर भी प्रित्वी से अलग रहेगी। इस नगरी को हमारा विशेश अनुराग प्राप्त होगा। अबसे ये मुक्ति धाम भी कहलाएगी। मुक्ति? स्वामी, मेरी एक जिग्यासा है। यदि कोई प्राणी जिसने कई जन्मों से पात किया हो, तथा स्रस्टी के नियमों को तोड़ा हो, तो क्या ऐसे पापी व्यक्ति को भी यहाँ मुक्ष और मुक्ति प्राप्त हो जाएगी। इस प्रत्वी पर कोई एक स्थान तो ऐसा भी होना चाहिए। जहा कोई भी मनुष्य शुद्ध मन से अपने जीवन की सारी भूलों और सारे पापों को स्वीकार कर यदि ख्षमा प्राप्त करना चाहता हो तो उसे 84 लाख योनियों की इस कठिन प्रक्रिया से मुक्ति मिल जाए हाँ प्रभू यदि हमारा कोई भिभग सच्चे दिल से विश्वनात का मंत्र जाप करेगा तो उसके सारे संकट शण में दूर हो जाएंगे हे गिर्जे ऐसा ही होगा और आज से इस नगर में आप अन्पूर्णा देवी के नाम से प्रतिश्ठित होंगी इस नगर के वासियों को कभी भी अन्द की कमी नहीं होगी प्रभू आज आपने समस्त मारव जाती पर महान उपकार किया है अब आप स्वयम इस मोक्षधाम काशी को समाले स्वामी आप इस नगरी का निर्मान विश्व कर्मा जिसे ही कराएं ऐसा ही होगा देवों में देव महादे भायरव का प्रणाम स्विकार करें इस पंचकोष काशी भूवी पर तुम्हारा स्वागत है भैरवनात अब तुम हमारे पास यहीं रहकर इस नगरी की रक्षा करो हम तुमें इस नगरी का सेनापती निक्त करते हैं जो भी हमारे दर्शन का फढ़र प्राप्त करना चाहेगा उसे हमारे दर्शन से पूर्व तुम्हारे दर्शन करने होगे प्रभू, आपने जो दायत्त मुझे सौपा है, उसका निर्वाह मैं पूर्ण निष्ठा से करूगा। इस तरह भगवान शिव ने धर्ती वासियों के लिए एक मुक्ती धाम, मोक्ष धाम, स्वारन रतनों से जरित नगरी का निर्मान, समुंदर से निकाले असंख मोतियों से भगवान विश्परमा के द्वारा करवाया। और शिव जी यहां स्वेंग रास्ते हैं। इसलिए पुत्री, तुम्हारे पती को मुक्ती यहीं से मिलेगी। किंतु। किंतु क्या? अरे ओ बिटुवा, जल्दी यहां आवा, देखो हम के के लेके आए लहाओ। विंदाचल प्रदेश के धरमराज, ठाकुर धरम परदाप की। आओ मित्र स्वागत है, अरे मित्र गुरुकुल के बाद आज मिले हो, आओ मित्र। अरे भोला, तुम यहां। कैसे हो तुम। जी। और। मैंने विवा कर लिया। अच्छा। तुमने विवा कर लिया। वा, अच्छा और बताओ। जी। दुल्हनिया तो बड़ी सुन्दर है। प्रणाम। आयुष्मान भव, यशस्वी भव, अखंड सौभाग्यवती भव। आप ठाकुर रुद्र प्रताप के बेटे हो, वही प्रताप, वही प्रभाव, वही संस्कार, कितनी प्रसन्यता हुई। नीलकंथाय व्रिषबध्वजाय तस्मै्षिकाराय नमस्षिवाय। वशिष्टकुम्भादवव गौतमाय। मुनींद्र देवाचित शेखराय। चंद्राक वैश्वा नर्लो चनाय। तस्मै्वकाराय नमस्षिवाय। जिस आस्था और निष्ठा से आपने महादेव की अर्चना की है। उसके प्रतिफल आप श्रापमुक्त हो चुके हैं। तस्मैयकाराय नमस्षिवाय। ओम नमस्षिवाय। ओम नमस्षिवाय। यह शिवजी का शिरुवाद है। यह आपकी रक्षा अवश्च्र करेगा। इसे धारन कर लें। आयुश्मान भव। अखंड सौभाग्य बती भव। पुत्र, कल होली है। और सभी लोगों की इच्छा है के बहुरानी और आप इसमें सम्मिलित हो। तू लोगन के आईले से इबार कासी में बहुती बढ़िया होली होई। होली है, होली है, होली है। अरे होली में छाइल नसाब हो जीके गारी देली घर घर जाके। अरे भंग पे रंग चड़े ऐसन के, भर फागन बुड़वादे वर लागे। अरे ठंडाई में भंग घोट के, अंदर कर ले प्यारे। ओ चड़े नसाब जोर जोर से शिव के कर जय करे। जय जय शिव शम्भोर जय जय बंभोला। जय जय शिव शम्भोर जय जय बंभोला। और नाम तेरा हम ले कर पी गए, चड़ गया भंग का गोला। जय जय शिव शम्भोर जय जय बंभोला। जय जय शिव शम्भोर जय जय बंभोला। नाम तेरा हम ले कर पी गए, चड़ गया भंग का गोला। जय जय शिव शम्भोर जय जय बंभोला। नाच रही आखों में मेरे गंगा जी की लहरिया। किरना जाओ समहल मुझे तु ओपा के सबरिया। नाच रही आखों में मेरे गोरी तेरी खमरिया। किरना जाओ समहल मुझे तु ओपा के सबरिया। अरे देख के होली का जलवारे मनुआ मेरा दोला जे जे शिव शंबूर जे जे बंभोला बाते हैं होली की सारी मौसम है होली का एद में होता है यारा मिलना हम जो लिका अरे बात समझ में आई बाते हैं होली की सारी मौसम है होली का येद में होता है यारा मिलना हम जो लिका ओडल मैंने तेरे नाम की ओडल मैंने तेरे डाम की आज चनरिया चैना जै जै शिव शंभूर जै जै बम भोला जै जै शिव शंभूर जै जै बम भोला गंगा जल में रंग घोल गोरी तुझको नहला दो तू मुझको अपना ले यारा मैं तुझको अपना लूँ अरे खाले पान बना रस वाला नहले पे लग जाए तहला जै जै शिव शंभूर जै बम भोला जै जै शिव शंभूर जै जै बम भोला नाम तेरा हम ले करती गए चड़ जा भंग का गोला जै जै शिव शंभूर जै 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 बम भोला हाँ! हाँ! हाँ भीसा है! ताकोर धरम परताब से, तू काशी नगरे मुक्ति के लिए आये था ना, देख, मने तुझे जीवन से ही मुक्त कर दिया, और सुना, हम से टक्राने का इंजाम केवल मरत्यू है, अकाल मरत्यू, अकाल मरत्यू, तेख, ठाकोर धरम परताब से, अकाल मिरत्यू वो मरे, जो काम करें चंडाल का, काल उसका क्या बिगारे, जो भक्त हो, महाकाल का, किसने बिजाए तुझे, को ने चूँ, अरो कलवा, जोगी, बीरू, देख, देख, क्या हो, काट डालो से, काट डालो से, लेजिए ठाको धरम प्रताब, तो लाज कर दिजिए इस बार प्योंगा, लेजिए, मनो! हुथा! पाचु बचुद्दा भाए, अरे भीरू? फोज रजे saja करूछ तं gefागी हाँौ आइ, पिर धि जभा, आऐ, आए , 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 बाल ! क्यों माहनना चाहता है मुझे ? बाल किसने वेजाये तुझे ? छोड़े ठाख कोई छोड़े एगा नहीं पापी को किसमें फेजाए तुझाए फेल अपसी कि इता साक्षक साशी विशुनात की महमा हो कि अपनी छोटे ठाकूर के प्रार बजगेल जये मामा साशी विशुनात की जये मामा साशी विशुनात की महमा काशी विशुनात की जदम देवता सश्टी केशिव ददम भूमिशिव की काशी विश्वनात शिव जोती रहे है घडड़ वाजी अविनाशी देवों में महादेव है काशी विशुनात जी गंगा तट पे बिराजे स्वयं बोले नात जी महिमा बड़ी तेथों में काशी विशुनात की बोलो रे जय बोलो बाबा बोले नात की महिमा बड़ी तेथों में काशी विश्वनात जी गंगा अपने अम्रत जर्ड़ी तेथों में काशी विश्वनात की धारा बनके बहती है काशी की पावन भूमे को मुक्ष धाम मा करती है ओ जो भी जल में नहता उसको स्वर्ग का सुख देती है दशाशो में धगाट प्राणी तरे नहात गंगा तट पे बिराजे सोयं बोले नात जी महिमा बड़ी तेथों में काशी विश्वनात की बोलो रे जै बोलो बाबा बोले नात की महिमा काशे विश्वनात की महिमा काशे विश्वनात की रखम देवता सुष्टी केश्व रखम भूविश्व की काशे विश्वनात श्व जो पिलेंगे है खटखटवासी हमिनाशी अनपूर्णा मंदिर में कर लो देवी देर्शन अनधन भंडार भरेगा हो संपन्न ये जीवन ओ पर्वतिमा स्वयम बिराजी कर लो मन से पूजन संकट मोचन हनुमान है भक्तो जोडो हाथ महावीर बज रंग बली रुद्र है बोले नात जी महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनात की बोलो रे जै बोलो बाबा बोले नात की महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनात की कर लो जै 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 कार बाबा बोले नात की रामचरित मानस को रचे थे संत गो स्वामी तुलसी दास असी घाट पे तन को तजे थे बन गया तुलसी घाट ओ रामचरित मानस को शिवने दे दिया स्वयों प्रमान मिला जगत सम्मान हो गए तुलसी तुलसी दास गंगा तट पे बिराजे स्वयों बोले नात जी महीमा बड़े दिर्थों में काशि विश्वनात की भोलो रे जै बोलो बाबा बोले नात की महीमा बड़े दिर्थों में काशि विश्वनात की महिमा काशि विश्वनात की दसम देवता सश्की केश्व दसम भूमिश्व की काशी विश्वनात शिव जोती यह हद रडवां से अविनाशी कर्म धर्म सत कर्म की वाणी गाते रहे कभी कभीर चोड़ा बन गया पावन कभीरा बने कभीर कभीर की हर बात गुझे हर घर में हर घाट गंगा तट पे बिराजे स्वयम भोले नात जी महिमा बड़ी तिर्थों में काशी वे शुनात की बोलो रे जै बोलो बाबा बोले नात की महिमा बड़ी तिर्थों में काशी वे शुनात की करुझे जै जैनार बाबा बोले नात की हर प्राणी की अंतिम इच्छा कल्प वांस काशी में विश्वनाथ जी पूरी करते सबकी आंस काशी में ओ अंत में सदगत देते हैं शिव मोक्ष धाम काशी में सातों जनम के पाप काटी विश्व किनाशी में कल युग में भी विराजे स्वयं भोले नात जी महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनाथ की बोलो रे जै बोलो बाबा भोले नात की महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनाथ की घरो जै जै कार बाबा भोले नात की देवों में महादेव है काशी विश्वनाथ जी गंगा कट पे बिराजे स्वयं भोले नात जी महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनाथ की बोलो रे जै बोलो बाबा भोले नात की महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनाथ की घरो जै जै कार बाबा भोले नात की महिमा बड़ी तिर्थों में काशी विश्वनाथ की अजय स्वार्वार्वार्वार्वार्वार्व। सिवलिंग के पास आकर रुख गई बैदी जी जी हमने सुना है काशी के कंकंड में शिर्जी विराज्टे हैं आप ठीक कहती हैं बहुरानी काशी का हर कंकर बोले जै शिर्शंकर जै शिर्शंकर अरच चलत है के नहीं ससुरी चलाज कि शुर्फ अब करी में कि इस एता किसा क्या हो रहा है कि सुरी गोवादा गो क्यों मांड़े रहा है इंय का हलाग करें वास्ते ले जाए रही ससुरी इह आके रुख गई गौहत्या अरे भाई गौह हमारी माँ के समान होती है और मैं तो तुमसे यही कहूंगा कि तुम भी आज से गौहत्या बंद कर दो का गौहत्या बंद कर दें अ का कहे थो साहब गया का तकदीर यही जब अब तक दूद देथ है घर के खूटा पे ओई के बाद कसाय के घर चला हडा मारस्ते से क्या तुम अपने मां के साथ भी ऐसाई करते हो वो मां जो तुम्हें दूद पिलाती है अगर वो दूद न दे तो उसे क्यों नहीं काट डालते हैं यह गाय तो हमारी मां से भी बर्कर होती है जो अपने बच्चे का हिस्सा हमें पिलाती है क्या तुम इसके दूद का कर्च कभी उतार सकते हो इका करस तो हम अभाई उतार दई आज तो तो हार मैया इहाई हालाल इका तो बाद में देखिं बैले तोई का देख्लें प्रणाम छोटे ठाकुर बोला बोलो क्या समाचार है ठाकुर सहाब अब गाउं में भैरा सेंग कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि आपने शिव जी की सोगन खाकर उसे मारने का प्रहण लिया है इसलिए उसने काशी में आपको मारने की कोशिश की थी भैराव तो पता नहीं कहां छुपा बैठा है बस एक बार एक बार वो मुझे मिलना चाहिए लेकिन ठाकुर साब भैराव सिंग तो आप गलती से भी आपके सामने आएगा या नहीं इसका पता नहीं पर आप शिव दलवार से उसका वद कर सकते हैं इसलिए आप से हाथ जोड़कर हम सबकी विनिती है हमें छुट करा दिलवाईए गलती से ही सही भैराव यह कदम अवश्य उठाएगा और यह कदम उसके जीवन तांत होगा लेकिन ठाकुर साहब भैराव सिंग कहां है कौन देगा इसका समाचार कौन बताएगा हमें कौन करेगा हमारी साहता बताईए ठाकुर साहब शिव जी की सहायता से मैं पूरा करूंगा अपने पिता का नयाय मृत्यू दंड दूंगा है प्रभू प्रभू मैंने छुरात्री में सुअपने देखा वो इतना बुरा था कि मेरे हिर्दे की धड़कन रुख गई शिर्वात्री को केवल चार महाशेश रहे गए मेरे बेटे की सदय रक्षा करना अगर उसे कुछ हो गया तो विंध्या चलानाथ हो जाएगा जिस सालों बाद हमें ये खुश्या मिली है प्रभू नहीं मा अब चिंता न करें उन्हें कुछ नहीं होगा आप तो जानती है ना होली वाले दीन क्या हुआ था जब शिर्वजी और पार्वत्वी का वर्दान हमारे साथ है तो आप चिंता क्यों करती हैं और अब तो हमने 16 संभार का व्रत रखा है आप चिंता नकरे माा उन्ह उन्हें कुछ नहीं होगा, उन्हें कुछ नहीं होगा माँ पूर्न हुवा व्रत सुलसमवालरे, शिव की करो जह जह का तो शिव की करो जह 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 का पूर्ण हुवा अब्रत सुला सुमवादरे शिव की करो जै जैकार भगतों शिव की करो जै जैकार शिव सपने करेंगे साकार भोले शिव सपने करेंगे साकार भगतों शिव की करो जै जैकार भगतों शिव की करो जै जैकार दूर्ण हुवा अब्रत सुला सुमवादरे शिव की करो जै जैकार भगतों शिव की करो जै जैकार कर दो कर दो कर दो पुद्या पन ना जानो देवा जानो न पूचल अर्यचन श्रत्था भक्ति से जो भी चड़ाओ ग्रहण करो मेरे बगवर पुद्या पन ना जानो देवा जानो न पूचल अर्यचन श्रत्था भक्ति से जो भी चड़ाओ ग्रहण करो मेरे बगवर शिव की चरन पड़ो बारं बार रे शिव की करो जैजैका पूर्ण हुआ व्रत्थ सुला सुमवार रे शिव की करो जैजैका में अगनों शिव की करो जैजैका आठ ऐसे बोड़ों व्रत्थ सी नेया ते तो आड़ों बार बthe तूटे ना विश्वास हमारा तूटे ना मन की शाति आशिरवाद दो शिवजी हमें ये करू मैं तुमारे बाति तूटे ना विश्वास हमारा तूटे ना मन की शाति आशिरवाद दो शिवजी हमें ये करू मैं तुमारे बाति शिव महिमा है अप्रम पार रे शिव की करो जै जैकार रे भगतों शिव की करो जै जैकार बूर्ण ववावरत सुला सुमवारे शिव की करो जै जैकार रे बगतों शिव की करो जै जैकार बूर्ण ववावरत सुमवारे शिव की करो जैकार जिस जीवन के शिवरक्षक है उस बबुराला होगा देपक मेरे सुहाग का जग में सदा ही जलता रहेगा जिस जीवन के शिवरक्षक है उस का बुराला होगा देपक मेरे सुहाग का जग में सदा ही जलता रहेगा मेरे जीवन के शिव आधार रे शिव की करो जैकार रे भगतों शिव की करो जैकार दूर्णव वावरत सुलसम वाज रे शिव की करो जैकार रे भगतों शिव की करो जैकार रे शिव शंकर गोरी शंकर जै प्रलयंकर देवा कोई कमी जो रह जाए तो मन में न ले ना देवा मन में न ले ना देवा विगण बनातों भाग जगातों अंतरिया मी देवा हे खट खट के हे कन कन के जीवन स्वामी देवा प्रभुदे देवन स्वामी देवा हे त्र पुरारी शंक्ति के स्वामी मुझको दो ये शंक्ति पिता के ज्याय को पून कर सकूं करू तुमारी भक्ति देवा करू तुमारी भक्ति देवा करू तुमारी भक्ति जन्म लिया जिसलिए प्रभु प्रतिज्या निभाओ पर्म की अन्याय का संधार करू रक्षा करू मैं धर्म की देवा हर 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 महादेव रुक जाओ ठाको होता है बहुत प्यार करते हो इससे धरम परताब होता है कभी कभी ऐसा भी होता है देख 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 हाँ चालू क्या हाँ हाँ देख उदर उदर गर्दन मुझे नहीं उदर देख हाँ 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 कुट्टे कुट्टे भगवान से डर पापी आज के दिन तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता भेरा आज तेरी मौत तुझे यहां लेकर आई है समझा धर्म्राज तू तो बहुत सक्त जान है रे मैं तो तुझे काशी में ही मानना चाता था ताकि तुस्री रा स्वर्ग जासके और तुझे मोक्ष की भी प्राप्ती हो हाँ होता है कभी कभी ऐसा भी होता है धर्म्राज विंद्यान्चल प्रदेश के धर्म्राज धर्म प्रताप देख आज बहरों सिंग करेगा तरीज जिंद्गी का फैसला देख बुजंद देख कैसे छट पठा रहा है ये हाँ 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 25 सार पहले धर्म्राज तेरे बाप की जिंद्गी का फैसला भी मैंने किया था सुना है कि तुछ शंकर का बहुत बड़ा भगता है देख अतरी जिंद्गी का शिकार करूंगा मैं तो बुला अपने इस शंकर को बचाने इसे त्राही त्राही मैं नाथ पुकारू यही अवसर मोहान उबारो लेप तरिशूल शत्रन को मारो संकर्ट से मोहान उबारो अब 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 शंकर हो संकट के नाशक मंगल करण विघन विनाशक पोजन राम चंद्र जब कीना जीत के लंक विभीशन दीना हर हर महादेव हर हर महादेव हर हर महादेव हर महादेव हर महादेव महादेन विभी अब अब आब čार्ण बेटा निकाल भगवान शिप की तलवार को और नाश कर दें पापियों का जा बेटा पूरा कर अपने पिता के न्याय को हर हर महादर भैरा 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 देख देख इस रक्त से भरी चादर को देख इसे तो तु पहचानता है ना इतना घबरा क्यों रहा है तुझे खून से होली खेलने का बहुत शौक है न तो खेल अपने ही खून से अपनी होली यह मेरे सुहाग का खून है जिससे तुने होली खेली और यही खून अब तेरा कफन बन जाएगा तेरा कफन भेरव तेरा कफन मुझा मुझा माफ कर दो गराई मुझा माफ कर दो मुझा माफ कर दो तेरो बेर उसे पाट दो अच्छो रह अच्छ। अ अ मैंने उप्चार कर दिया है बवरानी, अब छोटे ठाकूर शीगर अच्छे हो जाएंगे, खबरानी की कोई बात नहीं है, अरे ये क्या? मैंने तो अपने काशी में इससे भी कई बड़े बड़े घाउं ठीक किये है, अरे ये तो जाग रहे है, माजी कहा है? माजी तो छोटे ठाकूर की रक्षा के लिए महमृत्यूंजे के अखन जाप में लीन हो चुकी है, अब ठीक तो है? सब कुछ तो अब सामाने है, प्रभू ने अगर चाहा तो कल सुबह तक ही छोटे ठाकूर अवश्य ठीक हो जाएंगे. अब आपको कैसा लग रहा है? अब तो काफी आराम है. क्या हुआ? क्या हो रहा है आपको? आपको क्या हुआ? हे प्रभू, ये क्या हो रहा है? हे प्रभू, मेरी तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है. ये क्या हो रहा है तो? वे अच्छी कुछ कीजे ना. मेरी तो, मेरी तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है. कि छोटे ठाकुर को यह क्या हो रहा है जो इंसान अभी तक अच्छा हो रहा था और मेरे सभी उप्चार भलताई हो रहे थे अरे अरे इनकी नब्स की गती भी असामान ने हो रही है शरीर मस्तिस के अनुशारे कारे भी नहीं कर रहा है अरे यह तो धीरे धीरे अर्द मुर्शा वस्थाम की और जा रहे हैं है प्रभू आप कुछ करते क्यों नहीं अरे अरे भूरानी भूरानी यह क्या हो रहा है यह क्या हो रहा है यह तो मुझे किसी तीसरी शक्ती का प्रभाव रगता है यह तीसरी शक्ती का ही प्रभाव है बहुरानी पुत्री आज शिवरात्री है और ब्रह्माग्रे विधान अनुसार काल की घड़ी प्रारंब हो गई है तेहर जाएगी ये काल की घड़ी क्या भॉलिश अंगर को अपने दिया हुआ वचन याद नहीं क्या उन्हें ये भी याद नहीं कि उन्होंने हमें अखंडस अभाग्यवति का वर्दान दिया था हाँ पुत्री अवश्य दिया था लेकिन ब्रह्मा का विधान भी तो अटल है उससे कौन टकड़ाएगा और इस धर्ती पे तो इसे टाला नहीं जा सकता हुआ हम टकड़ाए है और तीनों लोकों से अलग है यहां भगवान शिव अपने भक्तों की पुकात्वन सुनते हैं इसलिए पुत्री शिवरात्री पूजन से पहले धर्म परताप को विश्वनाजी के मंदिर ले जाओ और उनका दिया वचन उन्हें अस्मरन करो विलम ना करो पुत्री शिग झाले कि एद्वराएजन, का विख एचाली कि अवर्टर आप्टरी कि एद बन्तरिया धार्न करोवाज परिजू प्रुछिर एओध में पुत्तित थी बख़त्री कि इस धमने भरताऊने पहले इस चाहिए झालाक है झाले झालेक में दिएाखने में झाले बाले कि एच्क हाह आण, हाह आण, हाह हाह शिव आई में तेरे खा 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 हुआ हुआ शिव आई शिव आई शिव आई परदान मिना है मुझको अखंस भाग्यवती का, संकट में है प्राण प्रभोजी आज मेरे स्वामी का परदान मिना है मुझको अखंस भाग्यवती का, संकट में है प्राण प्रभोजी आज मेरे स्वामी का हेम्रित जय जय गया के सागर सुन लो प्रिपानी था उजड रहा मेरा संसा उजड रहा संसा शिवाई में तेरे तार है कैसा अन्याए प्रभोजी आज तेरे आंगन में दुख के बाद अर्चाए प्रभोजी आज मेरे जीवन में है कैसा अन्याए प्रभोजी आज तेरे आंगन में दुख के बाद अर्चाए प्रभोजी आज मेरे जीवन में विश्वनात जी महादेव जी मेरे काशिलार कर दो नयाँ पार प्रभोजी कर दो नयाँ पार शिगलाई में तेरे था शिगलाई में तेरे था बढॲाई आप ंंगन में विश्वनात जुख के आवे बाद अगनम आर्चाए लुए तेरे शिए प्रभोजी गिरे शिगुट नंका जात लुट Ск consomm जर्थ हुए मंगल के सूत्र है जर्थ हुई ये चूडिया जर्थ हुए सिंदूर मांग के जर्थ हुई ये बिलिया जर्थ हुए मंगल के सूत्र है जर्थ हुई ये चूडिया जर्थ हुए सिंदूर मांग के जर्थ हुई ये बिलिया हे करुणा कर है गंका धर है ना ठोके ना सुन लो मेरी पुका प्रभुजी सुन लो मेरी पुका शिवाई मैं तेरे सा शिवाई मैं तेरे सा शिवाई मैं तेरे ता शिवाई मैं तेरे ता शिवाई मैं तेरे सा शिवाई मैं तेरे ता शिवाई मैं तेरे ता शिवाई मैं तेरे सा बहुरानी, नहीं ना बेटी ना, अगर तु ही हिम्मत हार गई, तो तेरे प्रती के प्राणों के रक्षा कौन करेगा। क्या तु भूल गई कि पारवती और महादयों ने तुझे अखंटी सौभागिवती होने का वर्दान दिया है। ओट, ओट बेटी ओट, मांगने की तरह मांग। सावित रिबन और अपने सत्यवान की रक्षा कर। ओट बेटी ओट। के तरह में पूल भूल गगते हैं लोगती हो रिए लोगता है। भूल, वगते हैं प्रोगता है। एक आप जरहा दिकारा के लोगाड़ा सब्सक्राइब कास आप नाप मेटया को अधिए पर एक हम केड़ा लुझाड़ा ने राख व करेदा ने भी दो किपा एक है अपना वचन निभाओ, ए मृत्र पिछाया पती पे मेरे विश्वनात जी बचाओ, पाशे नात बचाओ, पाशे नात बचाओ पाशे नात बचाओ, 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 पाशे है प्रुट्यूं जय चाहगिए आज आपके वर्दान का जोगा आपने तो हमें वर्दान दिया था राखंड सो भांगेवति का पर आज हमारे पती के प्राइट जा रहे हैं अगर आज आपने हमारे पती के प्राइट वापस न लाए तो इस दुन्या के सारे भक्तों का आप पर्षे विश्वास उठ जाएगा प्रभू शिवानी तुम यहां एक स्त्री जब अपने पती के प्राणों की रक्षा करना चाहती है वो अपने सतीद्व के बल पर कहीं भी पहुँच सकती है प्रभू कहीं भी पहुच सकती है किन्तु मैं अपने वर्दान के कारण ब्रह्मा जी का विधान परिवर्तित नहीं करना चाहता स्रिस्टी की व्यवस्था अव्यवस्थित हो जाएगी और प्रित्वी की व्यवस्था प्रित्वी की व्यवस्था तो ब्रह्मा जी ही देखते हैं और यह नियम भी मैंने ही बना तो नियम नहीं चलता आप तो अपने भर्दां नहीं को स्मय वर्दान देते हैं उनके कष्टों को दूर करते हैं उन्हें श्राफ से भीक्त करते हैं अपने बर्दान की रक्षा कीजिए प्रभु कमें लाज बचायर प्रभु विरुम्स कि तर अतीशकों सुंतर निसंदेह तुम एक पती प्रता इस्त्री हो इसका ल्योग में सावित्री के बाद तुमने अपनी इच्छा शक्ती और भक्ती से सारे जगत को पुना एक नया मार्ग दिखाया है कि इस्त्री अपनी द्रढ़ प्रतिग्या और तब के बल पर विधाता के विधान को भी परिवर्तित कर सकती है निसंदेह काशी के कारण आज मेरे वर्दान और ब्रम्मा जी के विधान दोनों की रक्षा हो गई कर दोनों के दोनों के विधा है अरण पर जगत कर दोनों के वृवर्दाह नहीं पर दोनों के विधान हम पुछकाषी लिष्माग इए! पुलकाषी लिस्माटी! सच्चे मन से जो भी भगो इस पवित्र काशी भूमी पर हमें स्मिर्ण करेगा हम अवश्य उसे प्ल देंगे है है नारायन नारायन हे माते आप की लिला तो अप्रमपार है पहले तो आपने शिवानी को बहुत कश्ट दिए उसके शादी रुकवाई और अब उसे खुश देखकर आखुश हो रही है यह बात मेरे समझ में नहीं आई कि प्याकर मेरी उतकंठा शान्त करें माते पुत्र नारत मैंने जो कुछ पर किया भगवान शुकी वर्दान की रक्षा के लिए किया पुत्र देवो में महतेव है काश विश्वनात जी गंगा तक में विराजे स्वयम बोले नात जी महिमा निराली है काश विश्वनात जी गोलो रेज बोलो बाबा भोले नात जी भेरव जी पोत्वाल यहां दंड पानी न्याय पथी हैं इनके तरश बिन भाल नहीं देते शिव और दमपोर्ण विश्व और भारत वर्ष के सिभभक्त जो मुक्तिधाम मुक्षधाम याने कासिधाम ना आ सके हो वो अवश्व परिवार अपने माता पिता संग छवी गिरी में आकर कासी विश्वनाच जी का दर्शन करें और पुन के भागी बने के वाशिशुए मुनिराज पर देविश्व के नाथ गंगा तकते विराजें